नमस्कार साथियों, मैं अनिल एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ। तो किसान साथियों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सरसों की एक नई वैरायटी है जो बहुत ही कम समय में काफ़ी फेमस हो चुकी है, काफ़ी अच्छा उत्पादन देती है, स्टार एग्री सीड्स की star 10 15। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सभी किसान साथियों को पहले बता देता हूँ कि कंपनी का नाम है स्टार एग्री सीड्स और जो सरसों का जो इस वैरायटी का जो नाम है वो है star 10 15, जो भी आप स्क्रीन के ऊपर इसकी फ़ोटो भी देख रहे होंगे। तो आपको सबसे पहली बात तो ये बता दूँ कि ये hybrid sarson है। अब शुरुआत कर लेते हैं इसके समय से। तो जो star 10 15 है उसका समय 125 से 130 दिन का समय होता है, यानी कि थोड़े लंबे समय की हम इसको बोल सकते हैं। ऊंचाई पर अगर हम आएँ तो 140 से लेकर के 150 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई होती है, यानी कि मध्यम कद की आप सरसों इसको बोल सकते हैं। अगर हम आएँ इसके उत्पादन के ऊपर कि इसका जो उत्पादन है वो कितना देखने को मिलता है, तो इसका जो औसत उत्पादन है वो देखने को मिलता है 11 से 12 क्विंटल। लेकिन जो इसका अधिकतम उत्पादन देखने को मिलता है, अगर इसकी अच्छे से देखरेख की जाए तो तकरीबन 14 से 15 क्विंटल प्रति एकड़ तक इसका जो उत्पादन है वो देखने को मिला है। पिछले 2-3 साल से ये ट्रायल के अंदर चल रही थी और अलग-अलग स्टेट के अंदर चल रही थी, जहां पर इसके जो परिणाम है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं। और जो पायोनियर की हमारी जो सरसों आती है पैंतालीस एस छियालीस जो आती है, या फिर कुछ जो हमारी अलग जो सरसों है जो काफ़ी फेमस हैं, ये उनको टक्कर देती नज़र आई है और इसका रिजल्ट काफ़ी शानदार रहा है। तेल मात्रा की बात करें तो 40 से लेकर के बयालीस परसेंट, तिरतालीस परसेंट तक भी इसके अंदर तेल मात्रा देखी गई है। यानी कि आप बोल सकते हैं कि जितनी जो इसके अंदर तेल मात्रा पाई जाती है बयालीस से तिरतालीस परसेंट लगभग, तो और किसी सरसों में इससे ऊपर नहीं पाई जाती। बात करें शाखाओं की, तो इसकी जो शाखाएं हैं वो ज़्यादा होती हैं, तना जो है वो मोटा होता है और मजबूत होता है। हाइट जो है वो मध्यम आकार की होती है, जिसकी वजह से गिरने की जो हम बोल सकते हैं कि जो गिरने का जो डर है हमारे मन में बना रहता है, वो हम बोल सकते हैं कि उसके प्रति सहनशील कुछ हद तक ये है, यानी कि गिरने का डर बहुत कम हो जाता है जब कद थोड़ा छोटा हो जाए। अब बात कर लेते हैं फलियों की। तो इसकी फलियों की जो लंबाई है वो है तकरीबन 6 से 7 सेंटीमीटर और जो फलियां हैं वो काफ़ी सख्त होती हैं। इसका जो दाना है वो काला मोटा होता है और चमकदार भी काफ़ी होता है, जिससे हम बोल सकते हैं कि जो हमारी कीमत जब लगती है मंडी के अंदर तो उस पर किसी प्रकार का बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, अच्छे रेट इसके मिल सकते हैं। सहनशीलता की हम बात करें तो ये रस्ट के प्रति, डाउनी मिल्ड्यू के प्रति और जो सर्दी यानी कि जो पाला है, पाले के प्रति भी सहनशील है।
अब आते हैं हम इसके बुआई के समय के ऊपर। तो आप इसको अंतिम सितंबर से यानी कि 20 सितंबर से लेकर के पूरा अक्टूबर आप इसको बीज बीज सकते हैं, या फिर अगर लेट बिजाई अगर हो जाती है, कोशिश करें इसको पहले बिजाई करने की, क्योंकि 125 से 130 दिन की सरसों है। तो अक्टूबर के अंदर अगर आप इसकी बिजाई कर देते हैं तकरीबन एक अक्टूबर से लेकर के पंद्रह अक्टूबर तक, तो काफ़ी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। लेट जितना हो सके ना करें। वैसे पंद्रह नवंबर तक आप इसकी लेट बिजाई भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एरिया की, कि किन किन एरिया के अंदर जो है इसकी टेस्टिंग हो चुकी है। तो मैं आपको बता दूं कि हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, यूपी, बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और उत्तराखंड, इन राज्यों के अंदर आप इसको लगा सकते हैं। इनके ये अनुकूल है और यहाँ पर आपको अच्छा खासा उत्पादन देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कीमत की। तो कीमत की बात ऐसी है, अलग अलग एरिया के हिसाब से जो कीमत है वो ऊपर नीचे होती है। जो डीलर्स होते हैं हमारे यहाँ, जो शॉप होती हैं मंडियों के अंदर, तो वो अपना अपना थोड़ा बहुत किसी का कमीशन थोड़ा कम होता है तो कोई थोड़ा सा ज़्यादा हम बोल सकते हैं कि अपना मुनाफा कमाता है, तो कीमत पचास सौ रुपये ऊपर नीचे होती रहती है। तो आपको ये वैरायटी लगभग 800 से साढ़े आठ सौ के बीच में आपको मिलनी चाहिए। कोशिश कीजिए 800 से कम ही मिले, क्योंकि मैंने इसके आज ऑनलाइन रेट देखे हैं, सात सौ अस्सी रुपये प्रति किलो का रेट आज ऑनलाइन है, एक वेबसाइट पर मैंने देखा है। अगर आप में से किसी को ये वैरायटी इससे ज़्यादा महंगी पड़ रही है, 800 से ऊपर या साढ़े आठ सौ से ऊपर मिल रही है, तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसको मंगवा सकते हैं। वैसे हमारा उस वेबसाइट से किसी प्रकार का कोई भी नाता नहीं है, तो आप मंगवा सकते हैं, मैं आपको उसका बस लिंक दे दूंगा, आप ऑर्डर कर सकते हैं और आपको समय पर मिल जाएगी। तो कमेंट करके बताइएगा जिस भाई को ऑनलाइन मंगवानी हो, वैसे जिसको ऑफलाइन मंगवानी हो वो ऑफलाइन जाके देखे, और जो रेट आपको मिली या फिर आपके मार्केट में जो रेट बताया गया, आपके एरिया का नाम लिख के और रेट जो है वो ज़रूर बताएं कि मेरे इस एरिया में इस रेट पर बिक रही है, ताकि और किसान भाइयों को उनके एरिया के हिसाब से रेट का पता चल सके। तो साथियों आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन एक बात और मैं आपको बता दूं कि पायोनीर की जो फेमस सरसों है उसको टक्कर ये दे रही है। जिस भाई के यहाँ खेत में इसका पिछले साल ट्रायल लगाया गया हो वो कमेंट करके अपना अनुभव ज़रूर साझा करें कि इसका उत्पादन आपको कैसा मिला और आपका अनुभव जो है वो कैसा रहा। साथ ही एक और बात है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, पायोनीर की फेमस सरसों को ये टक्कर दे रही है, तो आप बताइए कि क्या इसका जो कंपैरिजन है, एक वीडियो कंपैरिजन की या तुलना की एक वीडियो पैंतालीस एस छियालीस पायोनीर के साथ बनाई जाए या फिर ना बनाई जाए। अगर आप लोग कमेंट करके बोलते हैं कि बनाई जाए, अगर कई कमेंट आती हैं, ज़्यादा कमेंट आती हैं कंपैरिजन की, तो हम वीडियो बनाएंगे, कम आएंगी तो नहीं बनाई जाएगी। तो कमेंट करके बताना ना भूलें कि पैंतालीस एस छियालीस की और इसकी star 10 15 की कंपैरिजन की वीडियो बनाएं या फिर ना बनाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं कामना करता हूं कि आपका आज का दिन शुभ हो और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।